तो स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube channel Mission Commerce में। तो आज हम Cash flow के वीडियो नंबर टू में हैं। इस वीडियो में हमें दो बात आपको सिखलाने हैं। पॉइंट नंबर एक, जितने सारे बिजनेस एक्टिविटीज हैं, चाहे वो ऑपरेटिंग हो, इन्वेस्टिंग हो, फिनांसिंग हो, इन तीनों के ढेर सारे एग्जाम्पल्स आपके सामने प्रेजेंट करूंगा मैं। और दूसरी बात, कुछ ऐसे ट्रांजैक्शंस और इवेंट है जिनका कैश और कैश इक्विवेलेंट पे कोई इफेक्ट नहीं आता है। इन दोनों बातों को मैं आपसे डिस्कस करूंगा। तो आइए शुरू करते हैं। अब हम पढ़ने जा रहे हैं ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग और फिनांसिंग एक्टिविटीज के डिफरेंट डिफरेंट एग्जांपल्स। हालांकि इन तीनों एक्टिविटीज को हमने डिटेल में डिस्कस किया था, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी मिल जाएगा पहले वीडियोस का। हालांकि मैं फिर भी एक बार आपको इसका एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन देता हूं। देखिए, ऑपरेटिंग एक्टिविटीज किसे कहते थे? जितने सारे कैश के इनफ्लोज और आउटफ्लोज जनरेट होंगे ऐसे एक्टिविटीज से जो कि किसी भी बिजनेस के प्राइमरी रेवेन्यू जनरेटिंग एक्टिविटीज आते हैं, और उनसे जो नेट प्रॉफिट और नेट लॉस में जो चेंजेस आएगा उसको हम लोग कहां लिखेंगे? ऑपरेटिंग एक्टिविटीज में लिखेंगे। फिर हमने इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज में देखा कि जब भी हम फिक्स एसेट इन्वेस्टमेंट का सेल करेंगे, परचेज करेंगे, उससे जो कैश इनफ्लो होगा, आउटफ्लो होगा, उसे हम कहां लिखेंगे? इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज में लिखेंगे। फिनांसिंग एक्टिविटीज में हमने सीखा था हर वो ट्रांजैक्शंस जिससे कैपिटल और बोरोइंग में चेंजेस आएंगे, उसके कॉम्पोजिशन में चेंज आएंगे, उसे हम कहां लिखेंगे? फिनांसिंग एक्टिविटीज में लिखेंगे। अब आइए जल्दी जल्दी इसके एग्जांपल्स को देखते हैं। तो इधर से ही शुरू करते हैं। चलिए, तो सबसे पहला एक्टिविटी फिनांसिंग एक्टिविटी। ऐसे एक्टिविटी जो आपके कैपिटल और बोरोइंग को चेंज करे। तो, तो अगर आप लोन कहीं से लेंगे, that means raise of loan. पहला एग्जांपल आप लोग सब मेरे साथ लिखिए, R A I S E, raise of loan. जब भी आप लोन किसी से लेंगे तो उससे आपका बोरोइंग बढ़ेगा, और बोरोइंग में बढ़ेगा या घटेगा तो
फाइनेंसिंग एक्टिविटीज हो जाएगा।
दूसरा एग्जांपल रीपेमेंट, लिखिए मेरे साथ लिखिए, रीपेमेंट ऑफ लोन और डिवेंचर। यहां भी और डिवेंचर भी लगा सकते हैं, दोनों लोन की तरह ही ट्रीट होगा, ठीक है। जब भी आप लोन लेंगे तो आपका बोरोइंग का साइज बढ़ेगा, और उसी लोन को जब आप रीपेमेंट करेंगे तब आपका कैश का क्या होगा? आउटफ्लो होगा, लेकिन आपका बोरोइंग का साइज घटेगा। तो जब भी बोरोइंग के साइज में इंक्रीज और डिक्रीज हो तो वो कौन सा एक्टिविटी होगा? फिनांसिंग एक्टिविटीज होगा। अब सुनिए, जब भी आप इशू करेंगे शेयर्स, इशू ऑफ शेयर्स, ठीक है, जब भी आप शेयर्स इशू करते हैं मतलब पब्लिक को आप देते क्या हैं? शेयर्स देते हैं, और शेयर होल्डर्स आपको क्या देते हैं? पैसे देते हैं, और उस पैसे को आप क्या बोलते हैं? Shares capital. तो अब देखिए, शेयर्स कैपिटल से भी आपका कैपिटल का साइज बढ़ेगा और कैश का इनफ्लो भी होगा। Very good. अब जब इसी शेयर्स को, पैसे को जब आप रीपे करोगे तो उसे हम क्या बोलते हैं? बायबैक। बायबैक बोलिए या फिर रिडेम्पशन बोलिए, रिडेम्पशन, रीपेमेंट सब एक ही बात होता है, redemption and repayment of shares. जब आप शेयर्स का रिडेम्पशन या फिर रीपेमेंट करेंगे तो उससे भी आपके कैपिटल के साइज में चेंज आएगा। अब जरा बात को मेरी, अब मेरी बात को जरा ढंग से सुनना मेरे प्यारे बच्चों। शेयर जब आप इशू करते हो तो शेयर होल्डर को मिलता क्या है? शेयर्स। आपको मिलता क्या है? Share capital. आप बिजनेस करते हो, बिजनेस में अगर प्रॉफिट आता है तो आप, आप मतलब बिजनेस अपने शेयर होल्डर को क्या देता है? डिविडेंड देता है। तो डिविडेंड पेमेंट भी फिनेंसिंग एक्टिविटीज में आ गया। जल्दी से लिख दीजिए, डिविडेंड पेमेंट कौन से एक्टिविटीज में आ गया? फिनेंसिंग एक्टिविटीज में आ गया। वेरी गुड। अब एक बात और बताइए कि जब भी आप किसी से लोन लेते हैं तो क्या आपको इंटरेस्ट नहीं देना होता होगा? बिल्कुल देना होता होगा। तो जिस तरीके से लोन लेना और देना इन फिनेंसिंग एक्टिविटीज है, उसी तरीके से उस लोन पे इंटरेस्ट भी देना फिनेंसिंग एक्टिविटीज है। तो उसको भी लिख दीजिए, इंटरेस्ट पेड ऑन लोन। तो ये देखिए ढेर सारे एग्जांपल्स हो गए। जब हम फॉर्मेट को डिस्कस करेंगे तो कुछ और बातें इसमें हम एड ऑन करेंगे, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए कौन सा एक्टिविटीज आ गया हमारे सामने, इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज। तो इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज में हमने क्या सीखा? हर वो एक्टिविटी जिससे कि फिक्स एसेट और इन्वेस्टमेंट इंक्रीज और डिक्रीज होगा। तो जरा आइए लिखते हैं। सबसे पहला क्या लिख देंगे? परचेज ऑफ फिक्स्ड एसेट। जितने सारे फिक्स एसेट हैं, चाहे वो लैंड हो, बिल्डिंग हो, फर्नीचर हो, इक्विपमेंट्स हो, गुडविल हो, पेटेंट हो, कॉपीराइट्स हो, इसमें जब आप पैसे लगाएंगे तो उसे हम किसमें कैटेगराइज करेंगे? इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज में। क्योंकि फिक्स एसेट और इन्वेस्टमेंट का वैल्यू जब बढ़ेगा घटेगा सेल और परचेस से, तो उसे हम इन्वेस्टिंग में लिखते हैं, ठीक है। फिक्स एसेट। अब देखिए, अब जैसे आप इसको क्या करेंगे, लिखिए, आप भी मेरे साथ लिखते रहिए, सेल ऑफ फिक्स्ड एसेट। जब भी आप फिक्स एसेट को सेल करेंगे तो आपके पास पैसे तो आएंगे, इनफ्लो होंगे मनी के, तो उससे जो इनफ्लो आएगा उसको आप कहां लिखेंगे? फिनेंसिंग में? नहीं नहीं सर, इन्वेस्टिंग में लिखेंगे। और बताइए, sale and purchase of investment, साथ में लिख दीजिए सेल एंड इन्वेस्टमेंट। जब आप इन्वेस्टमेंट को सेल करेंगे और परचेज करेंगे, अब जल्दी से बताइए कि ये इन्वेस्टमेंट किस नेचर का होगा? तो ये इन्वेस्टमेंट लॉन्ग टर्म नेचर का होगा। कहने का मतलब इसका मैच्योरिटी पीरियड 12 मंथ से ज्यादा होगा, तभी ये यहां पे आया। अगर 12 मंथ से कम होता तो ये कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में चला जाता मार्केटेबल सिक्योरिटी में। वेरी गुड। अच्छा, दो बात मैं आपसे और पूछना चाहता हूं। जब भी आप लोन लेते थे और उस लोन का रीपेमेंट करते थे तो उससे क्या होता था सर? उससे बोरोइंग का साइज बढ़ता था और बोरोइंग का साइज घटता था। बोरोइंग का साइज बढ़े और घटे तो हम उसे कौन सा एक्टिविटी मानेंगे? फिनेंसिंग एक्टिविटीज मानेंगे। अब मेरी बातों को सुनिए, जब आप किसी को लोन देंगे, जिसे हम लोग बोलते क्या है, एडवांसिंग ऑफ लोन। याद रखिएगा, बहुत बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, एडवांसिंग ऑफ लोन और रेज ऑफ लोन दोनों अलग चीज है। रेज लोन करना मतलब आप खुद मांग रहे हैं और एडवांस लोन करना मतलब आप किसी को दे रहे हैं। तो एक बात जल्दी से समझाइए मैम को कि जब आप किसी दूसरे को लोन देंगे वो एक तरह का इन्वेस्टमेंट नहीं हो गया? बताइए, आपके पास पैसे थे, आप किसी को लोन दे दिए, तो आप लोन दिए हैं तो आप उससे इंटरेस्ट चार्ज करोगे। इस बार आप खुद कंपनी चार्ज करेगा। क्यों? तो इस बार क्या किया कंपनी, लोन को एडवांस किया है, दूसरे को दिया, it is as good as investment. तो यहां पे आप ये भी लिख दीजिए advancing of, advancing of loan, very good, ठीक है। अच्छा, अब एक बात समझाइए कि जब आप किसी को लोन देते हैं तो इस बार आपको इनकम क्या मिल सकता है? सर इंटरेस्ट मिलेगा, वेरी गुड, यहां पे लिख दीजिए इंटरेस्ट रिसीव्ड। हाँ, जरा इसमें कंफ्यूज मत खाइएगा, इंटरेस्ट का जब आप पेमेंट करेंगे लोन पे तो वो कहां चला जाएगा? फिनेंसिंग एक्टिविटीज में। लेकिन जब इंटरेस्ट आपको रिसीव होगा तो वो कहां पे आ जाएगा? आपका इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज में। फिर से सुनिए, इस बार आपने क्या किया, रिलायंस के शेयर में अपने पैसे इन्वेस्ट करके रखा है। अब रिलायंस क्या करता है कि आपको डिविडेंड बांटता है, तो इस बार आपको क्या मिलेगा? डिविडेंड रिसीव होगा। क्यों? क्योंकि इस बार आपने पैसे लगा के रखा है एज ए इन्वेस्टमेंट। तो बताइए डिविडेंड रिसीव कहां आ जाएगा? डिविडेंड रिसीव आपका इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज हो जाएगा, डिविडेंड रिसीव। बहुत अच्छे से आप समझ रहे हैं। यहां देखिए डिविडेंड पेड फाइनेंसिंग क्यों हो रहा था? क्योंकि इस बार आप कंपनी थे और आपके कंपनी में दूसरे लोग पैसे लगा के रखे थे, क्योंकि आपने शेयर इशू किया था, बराबर। तो इसलिए यहां पे आप डिविडेंड पे कर रहे थे, लेकिन इस बार हो गया उल्टा। इस बार आप ऐसे कंपनी हो जो कि दूसरे के कंपनी में पैसे लगा के रखा है, तो वो अब जब डिविडेंड बांटेगा तो डिविडेंड तो मिलना आपको अल्टीमेटली। इसी के लिए डिविडेंड रिसीव हमेशा इन्वेस्टिंग में आएगा और डिविडेंड पेड हमेशा फिनेंसिंग में आएगा। और ऐसा भी हो सकता है कि आपका कुछ अपना रेंट हाउस है, बहुत सारा आपका जमीन, बहुत सारे आपके पास हाउस है जिसको आप लेट आउट करके रखे हो, तो वो आपका एक आपका एसेट है कि नहीं, इन्वेस्टिंग एसेट है। अब उससे जो अगर आपको रेंट रिसीव होगा तो वो भी इन्वेस्टिंग में आएगा। लिख लीजिए रेंट रिसीव्ड। आशा करते हैं कि बहुत अच्छे से फिनेंसिंग के और इन्वेस्टिंग के एग्जाम्पल्स को आप समझ रहे हैं, है ना। और जब हम इसके तीसरे वीडियोस में जब इसके फॉर्मेट्स को डिस्कस करेंगे तो एक बार और रिपीट हो जाएगा, चीज तो आपको समझ में आना ही आना है। फिर से देखिए अब क्या हो गया, operating activities. Sir operating activities क्या था एक बार याद दिला दो जल्दी से। बिजनेस के वो प्राइमरी रेवेन्यू जनरेटिंग एक्टिविटी जिससे कि कैश का इनफ्लो आउटफ्लो होता था, और वो कैश का इनफ्लो और आउटफ्लो नेट प्रॉफिट या नेट लॉस कैलकुलेट करने में मदद करता था। अब सपोज करिए मेरा बिजनेस है तो मेरे लिए इनकम क्या क्या हो सकते हैं, एक्सपेंसेस क्या क्या हो सकते हैं। सबसे पहला हो सकता है sale of goods. Sale of goods ये एक तरह का क्या हो सकता है मेरे बिजनेस के लिए इनफ्लो होगा, लिखते जाइए आप। दूसरा परचेज ऑफ गुड्स, ये भी मेरे लिए एक्सपेंसेस हो सकता है, आउटफ्लो हो सकता है, किसके लिए, बिजनेस के लिए, ये बिजनेस से रिलेटेड है। और क्या हो सकता है, और हो सकता है payment of salary कमीशन, रेंट, ये सब मेरे बिजनेस के लिए एक्सपेंसेस हो सकते हैं। इनकम क्या हो सकता है? रेंट, कमीशन, रिसीव, ये सब क्या हो सकता है मेरे कंपनी के लिए? इनकम हो सकता है। तो ऐसे इनफ्लोज और आउटफ्लोज जो कि मेरे बिजनेस से रिलेटेड हो, तो वैसे इनफ्लोज और आउटफ्लोज को हम कहां कैटेगराइज करेंगे? ऑपरेटिंग एक्टिविटीज में। मेरी बातों को आप समझ रहे होंगे बच्चे। इस वीडियोस को हमने बनाने का एक ही दो मोटिव था, एक कि मैं ये बता पाऊं कि कौन-कौन से एक्टिविटीज है जिनसे कि Cash flow में कोई चेंजेस नहीं आएगा, और दूसरा इन्वेस्टिंग, फाइनेंसिंग, ऑपरेटिंग के बहुत सारे एग्जांपल्स आपसे डिस्कस करूं। यहां तक तो ये बात हो गई बच्चे। एक और भी बहुत इंपॉर्टेंट बात है जिसके लिए मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूं। ये बात अभी तक से नई बात होगी, अभी तक ये बात आप नहीं जानते थे। तो आर यू रेडी? तो मेरे प्यारे बच्चों, एक बात आपसे मुझे कहनी थी, क्या आप तैयार हो? यस सर, मैं तैयार हूं। तो, तो सुनिए मेरे प्यारे बच्चों, आप जब भी कोई बिजनेस करते हैं तो उस बिजनेस का एक अपना नेचर होता है और उसी नेचर के अनुसार आप अपने बिजनेस को कैटेगराइज करते हैं ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग में। सपोज कि मैं कुछ बिजनेस नेचर की आपसे डिस्कशन करता हूं या बिजनेस कंसर्न की। सपोज कि मैं अगर मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न हूं, मैं एक ऐसे काम को करता हूं जो कि गुड्स को मैन्युफैक्चर करता है, तो गुड्स को मैन्युफैक्चर करता है तो उसके लिए गुड्स को खरीदना, गुड्स को बेचना, सैलरी देना, रेंट देना, कमीशन देना, वो सब कहां कैटेगराइज होंगे? ऑपरेटिंग में। ये आप पहले से जानते हैं। लेकिन अब मैं अपने एग्जाम्पल्स को थोड़ा चेंज करता हूं, जरा ध्यान से सुनिएगा मेरी बातों को। सपोज कि मैं एक इन्वेस्टिंग कंसर्न हूं या फिर फाइनेंसिंग कंसर्न हूं। सर कुछ नहीं समझ में आया, सुनो बात को। सपोज कि मेरा प्राइमरी बिजनेस, मेरा जो मेन बिजनेस है, प्रिंसिपल रेवेन्यू जनरेटिंग बिजनेस है, वो बिजनेस है कंप्यूटर का। मैं कंप्यूटर खरीदता हूं और कंप्यूटर बेचता हूं। तो जल्दी से बताइए मुझे, कंप्यूटर खरीदना और कंप्यूटर बेचना, आप कंप्यूटर खरीदना, कंप्यूटर एक तरह का मशीनरी है, फिक्स एसेट है, फिक्स एसेट खरीदना बेचना कहां आता था? इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज में आता था। लेकिन मेरे प्यारे बच्चों जरा एक मिनट रुकना, यहां पे तब आता था जब आप किसी trading concern, manufacturing concern, that means non financing concern में इंगेज रहते थे। जब आप किसी ऐसे बिजनेस में इंगेज हैं जिनका डेली का 50 या 100, दस, दस हजार, पंद्रह हजार कंप्यूटर खरीदना और बेचने का बिजनेस है, तो उसके लिए sale and purchase of computer operating activities होगा, क्योंकि उसका प्राइमरी बिजनेस ही क्या है? Sale and purchase of computer. बात को समझ रहे हैं? अगर सपोज करिए कि मैं एक फर्नीचर सेलर हूं, फर्नीचर को मैं बेचता हूं और खरीदता हूं, तो बताइए फर्नीचर का खरीदना बेचना आप इन जनरल कहां लेते हैं? सर इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज में लेते हैं, क्योंकि एक तरह का फिक्स एसेट है। बट इस बार मेरा नेचर कैसा है? मेरा नेचर, मेरे बिजनेस का नेचर ही है कि मैं फर्नीचर को सेल करता हूं और बाई करता हूं। तो इस बार मेरे ऑपरेटिंग एक्टिविटीज में चला जाएगा क्या? Sale and purchase of furniture.
वाह सर, ये तो गजब बात बताई आपने। हाँ, मैं और एग्जांपल लूंगा, सुनिए। सपोज लैंड और बिल्डिंग को खरीदता और बेचता हूं, मेरा काम ही है जमीन खरीदना और जमीन बेचना। तो बताओ मेरा प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है? जमीन खरीदना और जमीन बेचना। तो इस बार purchase and sale of land and building क्या मेरा इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज होगा? नो सर, इस बार मेरा purchase and sale of building कौन सा एक्टिविटीज हो जाएगा? ऑपरेटिंग एक्टिविटीज हो जाएगा। अगर मैं एक शेयर ट्रेडिंग कंसर्न हूं तो शेयर खरीदना शेयर बेचना मेरा कौन सा इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज होगा? नो सर, इस बार वो मेरा ऑपरेटिंग एक्टिविटीज होगा। तो इस वीडियो के एंड में आपने एक बहुत इंपॉर्टेंट बात सीखा कि आप जब भी कैटेगराइज करोगे ऑपरेटिंग में, इन्वेस्टिंग में, फाइनेंसिंग में, तो एक बात हमेशा दिमाग में ध्यान करके रखोगे कि वो जो बिजनेस है वो किस कंसर्न से बिलोंग करता है। और अच्छी बात यह है मेरे प्यारे बच्चों कि हर क्वेश्चन में आपको यह चीज मेंशन किया रहेगा कि ये कौन सा कंसर्न है, ये इन्वेस्टिंग कंसर्न है, ये ऑपरेटिंग कंसर्न है या नॉन ऑपरेटिंग कंसर्न है, एवरीथिंग। और 99.99 क्वेश्चन आपको हमेशा जो भी क्वेश्चन होगा वो ऑपरेटिंग कंसर्न, मतलब जिसका बिजनेस गुड्स बनाना बेचना होता है, आपको ऐसे ही करना होगा। एक आध नंबर के क्वेश्चन में आपसे पूछ लिया जाएगा कि राम श्याम सपोज करिए कि कोई एक ऐसे बिजनेस में है जिसमें कि लोन को एडवांस किया जाता है और लोन को लिया जाता है और लोन को दिया जाता है, तो बताइए लोन टेकन कौन सा एक्टिविटीज होगा? तो आप क्या बोलोगे? इन्वेस्टिंग? नहीं सर, आप क्या बोलोगे? ऑपरेटिंग। मिस्टर राम फर्नीचर को सेल और परचेज करते हैं, तो sale and purchase of furniture उनके लिए क्या हो जाएगा? सर ऑपरेटिंग हो जाएगा, क्योंकि उस बार उनका प्राइमरी बिजनेस ही वही है। सबसे पहले मेरा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है transaction having no effect on cash flow. आइए जरा इसे एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले क्या लिखा हुआ है देखिए, क्रेडिट ट्रांजैक्शंस, ऐसे ट्रांजैक्शंस जिनमें कैश का ना इनफ्लो हो और ना कैश का आउटफ्लो हो। जल्दी से बताइए, जिनमें ना कैश का इनफ्लो हो, जिनमें ना कैश का आउटफ्लो हो, ऐसे ट्रांजैक्शन को हम लोग क्या Cash Flow Statement में लिखेंगे? नहीं। क्या इससे मेरा कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में कोई अंतर प्रभाव आएगा? बिल्कुल भी नहीं। तो इसमें ना इसमें कैश इन हैंड में कुछ अंतर आएगा, ना इसमें कैश एट बैंक में कुछ आएगा, ना मार्केटेबल सिक्योरिटी में आएगा, तो ये नो इफेक्ट वाला जोन हो गया। वेरी गुड। दूसरे में आइए, ये वन का हो गया। दूसरे में आइए, transfer of profit to general reserve. अब इसका मतलब समझाइए, क्या आप प्रॉफिट कमाते हैं ईयर के एंड में? यस, ईयर के एंड में प्रॉफिट कमाते हैं। सपोज करिए कि आपके पास करंट ईयर में वन लाख का प्रॉफिट है। अब वन लाख के प्रॉफिट में से आप सेवेंटी थाउजेंड फ्यूचर के लिए जनरल रिजर्व में ट्रांसफर कर दिए। तो आप बताइए, आप जो वन लाख के प्रॉफिट में से सेवेंटी थाउजेंड जनरल रिजर्व मतलब फ्यूचर के लिए रख दिए हैं, क्या आपका पैसा आपके पॉकेट से गया? क्या क्या बिजनेस से पैसा बाहर हुआ? नहीं, मेरे जो प्रॉफिट थे वो अब छोटे छोटे टुकड़े में बढ़ गए। एक दिन का नाम है जनरल रिजर्व और एक थर्टी थाउजेंड का और प्रॉफिट होगा। बताइए, तो इससे क्या कैश आया गया? नहीं सर, अपने एक लाख के प्रॉफिट को आप कैटेगराइज किए सत्तर हजार और तीस हजार, इससे तो कुछ भी कैश का इनफ्लो आउटफ्लो नहीं हुआ। तो जब भी आप प्रॉफिट को जनरल रिजर्व में या फिर किसी भी रिजर्व में, कैपिटल रिजर्व, जन रिवैल्यूएशन रिजर्व, किसी भी रिजर्व में आप ट्रांसफर करोगे प्रॉफिट को, तो कैश का ना इनफ्लो होगा ना आउटफ्लो होगा। That means cash and cash equivalent में नो इफेक्ट। ये भी नो इफेक्ट वाले जोन में चला गया।
तीसरे को पढ़िए जरा सा, कैश डिपॉजिटेड। अब जब भी आप कैश को डिपॉजिट करेंगे कहां पे, बैंक में, तो अब जरा बात को समझिए, आपके पास है कैश, आपका कैश इन हैंड है, हाँ यहां पे देखना जरा ध्यान से समझना, कैश इन हैंड को आप इसे जाके अपने बैंक में जाके डिपॉजिट कर दिए, हाँ अपने कैश को आप कहां रख दिए, बैंक में। तो जैसे आप अपना कैश को बैंक में रखे, आपके पास से तो cash and cash equivalent cash in hand वाला कम हो गया होगा, लेकिन at the same time bank में जाके ये पैसा मिल गया। आपके पॉकेट में जो पैसा था, इस पॉकेट में पैसा था, आप इस पॉकेट में रख लिए, तो क्या पॉकेट चेंज करने से क्या इनफ्लो आउटफ्लो हो जाएगा? बताइए। जो आपके घर में पैसे थे उसे आपने बैंक अकाउंट में रख दिया, तो इससे ना कोई इनफ्लो होगा ना कोई आउटफ्लो होगा, ये भी नो इफेक्ट वाले जोन में चला गया। नेक्स्ट पढ़िए, कैश विड्रॉल। जब भी आप कैश को विड्रॉ करोगे, फिर से वही बात, अभी आपने बैंक में पैसा रखा था, बैंक से उठा के अपने घर ले आए। अरे भैया तुम अपने पैसे को बैंक में रखते हो और बैंक उठा के घर में ले आते हो, क्या इसमें कोई कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में कोई अंतर होगा क्या? इस बार आपके पास क्या हुआ, आप अपने बैंक से पैसे निकाले और इसे कहां रख दिए, मान लीजिए वन, वन थाउजेंड रुपीज है, आप यहां से वन थाउजेंड निकाले और वन थाउजेंड अपने घर ले आए, क्या इससे कुछ कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में किसी तरह का अंतर हुआ? नो सर, ये तो नो इफेक्ट वाले जोन में चला गया। वेरी गुड। अच्छा नेक्स्ट पढ़िए, सेल ऑफ करंट इन्वेस्टमेंट। क्या आपको पता है कि current investment, marketable security, cheques, demand draft, ये सब क्या थे? सर ये सब एक तरह के कैश एंड कैश इक्विवेलेंट थे। अब देखिए, आप करंट इन्वेस्टमेंट मतलब मार्केटेबल सिक्योरिटी को आप बेच रहे हैं और पैसा ला रहे हैं, तो जैसे आप मार्केटेबल सिक्योरिटी को बेचेंगे तो वो कम होगा या ज्यादा? सर ऑब्वियसली कम होगा। देखो कम कर दिया मैंने, सपोज करो वन थाउजेंड का मार्केटेबल सिक्योरिटी आपने बेच दिया और वन थाउजेंड यहां से आके आपके कैश इन हैंड में आ गया। कहां कुछ पैसा का कम बेसी हुआ? जितना पहले, जितना प-, जितना था उतना पहले इधर था, इधर से आप लेस कर दिए और इधर आके प्लस कर दिए, एक ही बात तो है, नो इफेक्ट। और देखिए परचेज ऑफ मार्केटेबल सिक्योरिटी, फिर से इस बार अपने पास से आपने एक हजार रुपया हटाया और जाके मार्केटेबल सिक्योरिटी एक हजार का खरीद लाया, तो इधर का पैसा इसकी टोपी उसके साथ, इसमें किसी का कुछ नुकसान नहीं हुआ है मेरे भाई। आगे देखो, इशू ऑफ बोनस शेयर, क्या आप जानते हैं बोनस शेयर क्या होता है? हाँ सर जानते तो हैं, लेकिन आप एक बार बताओगे तो और अच्छा लगेगा। देखिए आप शेयर, अ, कंपनी शेयर्स इशू करती है अपने शेयर होल्डर को, और कभी जब ढेर सारा प्रॉफिट होता है तो अपने प्रॉफिट का कुछ हिस्सा या तो डिविडेंड दे देती है या तो कुछ शेयर इशू कर देती है। अब समझिए, जब भी कंपनी शेयर्स को इशू करती है, है ना, तो शेयर्स इशू करेंगी तो कंपनी के पास क्या आएगा? पैसा आएगा। लेकिन बोनस शेयर कुछ ऐसा शेयर होता है जो कंपनी फ्री ऑफ कॉस्ट अपने, फ्री ऑफ कॉस्ट अपने शेयर होल्डर को देती है। कहां से पैसा निकाल के? जनरल रिजर्व से पैसा निकाल के, प्रॉफिट से पैसा निकाल के। तो देखिए प्रॉफिट को और प्रॉफिट को निकाल के उन्होंने शेयर होल्डर में शिफ्ट कर दिया, मतलब बोनस शेयर फ्री में इशू कर दिया। तो शेयर पैसे निकाल के फ्री में शेयर्स इशू कर दिए, मतलब यहां वाले पैसे को यूज करके इन्होंने शेयर इशू कर दिया। अगर यहां वाले पैसे से अगर शेयर नहीं यूज होता तो आपसे मांगा जाता, बोलिए ना।
तो जनरल रिजर्व से उठा के शेयर कैपिटल में रख दिया कंपनी ने पैसा, मतलब रिजर्व से पैसा उठा के, प्रॉफिट से पैसा उठा के कहां रख दिया, कैपिटल में, कहीं बाहर से तो आया गया नहीं। तो ऐसे केस में भी नो इफेक्ट वाले जोन में चला जाएगा। तो ये कुछ ऐसे ट्रांजैक्शंस हैं जिनमें ना ही कोई कैश का इनफ्लो होगा और ना ही कोई कैश का आउटफ्लो हो गया। अच्छा, एक रह गया, writing of bad डेप्ट against provision for bad डेप्ट। अब आपने प्रोविजन पहले से 1 लाख रुपए का बना के रखा है और करंट ईयर में 1 लाख रुपए का बैड डेट हो गया, तो अब क्या आप पीएल से निकालोगे पैसा? नहीं, क्योंकि आपने ऑलरेडी प्रोविजन 1 लाख का बनाया हुआ है। अब प्रोविजन से निकाल के बैड डेट को पूरा करोगे, फिर तो हो गया इसकी टोपी उसके सर। आपके पास पहले से प्रोविजन था, उस प्रोविजन में आपने पैसा, पैसा प्रोविजन बनाना मतलब क्या, आपने पैसा इकट्ठा करके रखा है। अब उसमें से बैड डेट होने के बाद उस पैसे को आपने वहां से पे बैक कर लिया, वहां से सेट ऑफ कर लिया। तो आपके पास पहले से पैसा 1 लाख था और अभी बैड डेट हो गया तो 1 लाख घट गया। तो आप क्या करेंगे, इस पैसे को वापस से ले आएंगे, मतलब जो यहां का पैसा था आप यहां शिफ्ट कर दे रहे हैं। तो ऐसे ट्रांजैक्शन में भी नो इफेक्ट वाले जोन में चला गया आपका। ये कुछ ऐसे ट्रांजैक्शंस थे जिनमें कैश में कोई इफेक्ट नहीं आता है। तो thank you so much my dear student. आशा करता हूं ये वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, आपके कंसेप्ट बिल्डिंग में ये वीडियो बहुत हेल्प किया होगा आपको। अगर नहीं किया है या किसी तरह की कुछ बात जो आपको अभी तक नहीं समझ में आई है तो आप हमें जरूर कमेंट बॉक्स में बताएं, और अच्छा लगे तो आप कुछ भी कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियोस में, अ, मिलते हैं आपसे अगले वीडियोस में एक नए कंटेंट के साथ। अगले वीडियोस में हम आपको इन तीनों एक्टिविटीज के फॉर्मेट को बना के दिखाएंगे और थोड़ा और समझाएंगे। हालांकि जिनको ये चीज समझ में आ गया उन्हें फॉर्मेट की जरूरत नहीं है, लेकिन मैं तब भी आपको बताऊंगा। Thank you so much my dear students.